दोस्तो आफ तक आप सभी ने बहुती सारे अजीबों करीब जानबर देख चुके होंगे लेकिन अगर आपने अवी तक इन ट्रांस्परेंट और इन्वीजिबल जानबर को नहीं देखा तो फिर क्या देखा? दो दोस्तो चलिए पिना किसी डेरी किये आज किस इन्वीजिबल और ट्रांस्परेंट सी आनिमल से फरा फरा फिडियो को चलती से स्टार्ट करते हैं दोस्तो फट्रिया कापने वाली थंडी पानी में पाई जाना विला सी आंजल्स दिखने में किसी उन्ने वाली परियों से कम नहीं दिखते हैं दोस्तो ये इसनी ट्रांस्परेंट होते हैं कि आप इनके बोड़ी के अंदर मौजुद और गास्पी देख सकते हैं अब दोस्तो इन जानबरों की आँखे नहीं होती जिसके चलती ये अपने से सिंग जिससे स्ट्रक्चर से ही सेंस करती है और दोस्तो आप इने एकदम से मन भर के देख लेना कि इतने छोटे आकार बले अद्बुज जानबर ये लाइफ में हर किसको देखने के लिए नहीं मिलते हैं दोस्तो सम्मंदर में रहने वाला एक इसा मचली है जिसे अगर आप देख लेते हो तो आपको ये किसी एलियन से कम नहीं लगेगा अब दोस्तो ये मचलिया पूरी तरह से ट्रांस्परेंट नहीं होती लेकिन इनके मूगे आसपास की एरिया इतना ट्रांस्परेंट होता है कि आप इनके सर में मौजुद सारे ओर्गांस भी देख सकते हो दोस्तो ये जो आपको दो आँखे दिख रहा है आपको बता दे ये इनके नकली वाले आँखे होते हैं और इनके असली वाले आँखे इसके अंदर होते हैं और दोस्तो जब रात होती है न तब इनके आँखे कुछ इस तरह से चमक नहीं लगती है नब़ 8, transparent ULC दोस्तो, इसी में, ULC पांसो फोल्ट की करेंट मानने क लिए चाने जाते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं, इनके कुछ प्रजतिया एक तम से transparent होते हैं मतलब इनके आर्षसे लेकर पार तक सब कुस देखा जा सकता है अब दोस्तो ये जो पानी के अंदर होते हैं तब इने देख पाना काफी मुश्किल हो जाता है जिसके चलते ये पारदर्सी जान पर आपके सामने होते हुए भी आप इसे पेचार नहीं पाते हैं वैसे जो भी हो ये दिखने में बड़े ही कमाल के लगते हैं है ना दोस्तो क्या आपने कभी ऐसा मेंटेक दिखाए जिसके बाहर से लेकर अंदर तक सब कुछ दिखाई दे रहा हो दोस्तों ये मेंटेक इतने ट्रांस्परेंट होते हैं कि आप इनके बाड़े के अंदर मौचो धड़ेकती हुए दिल से लेकर इनके बलड फेसल्स परकेर आपी देख सकते हो और अपनी ट्रांस्परेंट बोड़ी के सथ ये जब पेड़ पोदो पर होते हैं ना ते विने पीचान पाना मुस्किल हो जाता है जिसके चलते सिकारी जानबरों के हमले से ये खुद को बहुत ही आसानी से बचा लेते हैं अब दोस्तें सी साफ समदर में पाई जाने वाला एक इसा जानबर है जिसकी पूरा का पूरा सरीर ही पार दर्सी है दोस्तें जानबर एक पंप की तरह पानी को खीच के अंदर लेते हैं और फिर उससे बाहर छोड़ देते हैं और दोस्ते जान पर जादा तर अपनी कॉलोनी बना कर कुछ इस तरह से अपनी चेन की सेफ में ही रेना पसंद करते हैं जो कि देखने में इसा लगता है जैसे धेर सारे पानी के बॉटेल पानी में तेर रहे हैं अब दोस्तो तितलियां आप सभी इने देखा होगा लेकिन इसा वाला तितली अब साइधी पेले कभी देखे होंगे दरसल सेंटर अमेरिका में जादा तर पाई जाने वले ये तितली पूरी तरह से ट्रांस्परेंट होते हैं और दोस्तो ये जो पेट पौदर पर होते हैं तभी इने पिचान पाना पेहरी मुश्किल होता है जिसके चलते सिकारी जान बरो के हमले से ये ज़्यादा तर खोद को बच्चा भी लेते हैं लेकिन ये तितलियां पौदी खूबसरत होने के साथ साथ बहुत ही जहरी लिवी होती है दोस्तो आस तक आप सभी ने पौदी सारे स्नेल्स देखे होंगे लेकिन इस तरह के स्नेल्स आप साईधी कभी देखे होंगे दरसल आपको बता दे ये पैरासेर्स के वज़े से तिखने में एसा लगते हैं दोस्ते पैरासेर्स इनके आँखों में कुछ इस तरह से घूच जाते हैं और तो और ये इनके दिमाग को भी पूरी तरह से कबजा करके उनको कंट्रोल करने लगते हैं जिसके चलते ये दिखने में एसा लगते हैं और दोस्तो इन्हें जॉंबी स्निल या फिर डिस्को स्निल के नाम से भी जाना जाता है दोस्तो क्या आपने एसा मचली पेले कभी देखा था दोस्ते मचली दिखने में ऐसा लगती है जैसे मानों किसी ने जेली पर मचली की आँखे को चिपका दिया है दरसल इन मचली के आँखे वगरा को छोड़ कर बाकी सब कुछ एक दम से ट्रांस्परेंसी होती है जो कि अपने आप में इसे दिखने में और भी जादा इंट्रेस्टिंग बना देती है दोस्तो सम्मंदर में पाए जाने बाला इस मचली का ना सरजिन फिस इसलिए पड़ा क्योंकि इनके ब्याक और टेल्स के पास का एरिया एकम चाकू जितना थार बले होते हैं जिसके चलते ये किसी के हाथ को भी बहुत ही आसान इसे चीर भाड सकती है सायनोगास्टर नॉकटी भागा दोस्तो इस मचली का नाम जितना अजीव है ये मचली उससे भी जादा अजीव और इंट्रेस्टिंग भी है दोस्ते ये मचली इतनी ट्रास्परेंट होती है कि पानी के अंदर एक दम से इन्विजिबल हो जाती है और ये मचली अपने transparency body और highlighted वाली blue belly के लिए जाने जाते हैं। खिट चोपियों ये मचली दिखने में बड़ा ही interesting सा लगता है। है ना। अब दोस्तो स्कूइट के बारे में आपने कभी न कभी दोस्तो नाई होगा जो अपने बड़े बड़े आँखे और बड़े आखारबले सरीर के लिए चाने जाते हैं। तो दोस्तो अब जरा इसे देखो क्या आपने इसा जी पेले कभी देखा था। और भी कितने बड़े बड़े और डर आपने से जीप हो सकते हैं। तो दोस्तो अगर एसी वीडियोज पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राब जरू करेना और वीडियो के सा लगा कमेंट में भी जरू बताना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।